तो दोस्तों ये हमारा छोटी मगर मोटी बात से ग्यारहवां एपिसोड होने वाला है। और दोस्तों उन लोगों के लिए काफ़ी खुशखबरी की बात होने वाली है जिन लोगों को सिर्फ cutting aur stitching ही सीखना था, मतलब कि जो लोग स्टार्टिंग से cutting aur stitching सीखना चाहते थे। तो आज से जो हमारा एपिसोड शुरू होने वाला है, इस एपिसोड में आप लोगों को स्टार्टिंग से cutting aur stitching सिखाई जाएगी। तो जैसे कि दोस्तों ये हमारा cutting aur stitching का पहला video होने वाला है, तो आज के इस video में हम आपको सिखाने वाले हैं कि नाड़ा किस प्रकार बनाते हैं। यानी कि जब आप ब्यूटिक पर जाएंगे या कहीं पर भी आप किसी भी सिलाई सेंटर में जाएंगे तो वहाँ पर आपको cutting aur stitching में पहले नाड़ा काटना और बनाना सिखाया जाएगा। तो आज हम भी आपको पहले नाड़ा काटना और फिर बनाना सारा कुछ स्टेप बाय स्टेप सिखाने वाले हैं। तो दोस्तों अगर आप इस video को फॉलो करते हैं तो आप लोग एक अच्छा और परफेक्ट नाड़ा बनाना आसानी से सीख सकते हैं। तो दोस्तों नाड़ा बनाना सीखने के लिए आपको सबसे पहला काम ये करना होगा कि आपको एक वेस्टेज कपड़ा ले लेना होगा, यानी कि जो सूट और सलवार से बचा हुआ कपड़ा होता है। तो जैसे कि आप लोग Beginners हैं तो आपके पास ये कपड़ा नहीं होगा, तो आपको क्या करना है, मार्केट जाना है, किसी भी बुटीक से आप वहाँ से कपड़ा ला सकते हैं। अगर वहाँ से भी आपको कपड़ा नहीं मिल पा रहा है तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है, आपको 20 या 25 रुपये मीटर वाला कपड़ा ले लेना है, लगभग 2 मीटर। और उस 2 मीटर कपड़े में से आपको लगातार 1 या 2 दिन तक प्रैक्टिस करके देखनी है नाड़ा बनाने की। तो नाड़ा बनाने के लिए जो चीज़ हम आपको बताने वाले हैं सारी चीज़ आपको ध्यान से सुननी है। तो जैसे कि हमने यहाँ पर अपना एक वेस्टेज कपड़ा लिया हुआ है सलवार में से, तो सलवार से ये बचा हुआ कपड़ा है। तो सबसे पहले तो आपको कपड़े पर इस तरीके से प्रेस लगा लेनी होगी, क्योंकि अगर आप स्टार्टिंग कर रहे हैं तो आपको पहले ही अपने काम में फिनिशिंग लानी है। अगर आपके काम में फिनिशिंग आएगी तो आपका इंटरेस्ट बढ़ेगा काम सीखने के लिए। तो सबसे पहले हमने प्रेस कर ली है। अब हमें क्या करना है, हमें अपने सीधे कपड़े की और आड़े कपड़े की पहचान करनी है, क्योंकि नाड़ा जो बनाया जाता है वो सीधे कपड़े में बनाया जाता है। तो दोस्तों उसकी पहचान करने के लिए आपको क्या करना होगा, जैसे कि ये हमारी चिंदी है तो इसमें से भी हम अपने सीधे की और आड़े की पहचान करेंगे। दोस्तों अगर आपका कपड़ा ऐसे खींचने पर नहीं खींचता है, मतलब कि उसमें से कोई भी कान नहीं निकलती है, तो इसका मतलब कपड़ा आपका इस प्रकार से सीधा है। और अगर आपका कपड़ा इस तरीके से खींचने पर कान निकल जाती है, ये देखिए दोस्तों, जैसे कि ये कान निकल चुकी है दोनों तरफ, तो इसका मतलब ऐसे आपका कपड़ा आड़ा है। तो आपको जो नाड़े के लिए पट्टी निकालनी है वो सीधे कपड़े में से निकालनी है। तो यहाँ से हम इसको पहले ऊपर से काट देते हैं और अब अपने इस कपड़े में से ऐसे डेढ़ डेढ़ इंच चौड़ी लगभग 3 पट्टियां निकाल लेते हैं। दोस्तों आप आराम से डेढ़ डेढ़ इंच चौड़ी पट्टी निकाल सकते हैं, तो ये हम आपके लिए निकाल लेते हैं। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर हमने डेढ़ डेढ़ इंच चौड़ी लगभग 3 पट्टियाँ काट ली है। अब दोस्तों मैं आपको एक बात और बताता हूँ, आपको नाड़े की लंबाई कितनी रखनी है और किस अकॉर्डिंग रखनी है। सबसे पहले नाड़े की लंबाई रखने के लिए आपको अपनी कमर नाप लेनी है। आपकी कमर जितनी भी है उससे लगभग 20 से 25 इंच ज़्यादा आपको नाड़े की लंबाई रखनी है। जैसे कि आपकी कमर जो है 30 इंच है तो आप उसमें 25 इंच ऐड करेंगे तो आपके जो नाड़े की लंबाई होगी वो करीबन 50 से 55 इंच की होगी। आपको 20 से 25 इंच एक्स्ट्रा करना है। अब दोस्तों जैसे कि ये हमारी पट्टियां हैं, इनके लिए हमें लंबा नाड़ा बनाना है तो पहले हमें इनको जॉइंट करना होगा। तो जॉइंट किस प्रकार करना होगा ये चीज़ ध्यान से देखिए। पहले अपनी इस पट्टी को पकड़ना है, फिर अपने दूसरी पट्टी को इसके ऊपर ऐसे रखना है, बिल्कुल सीधा जॉइंट करना है ये, और बस सीधा इसको जॉइंट लगा देना है क्वार्टर इंच के मार्जिन से। यहाँ पर आपको टाँकी बांधनी है, हमने टाँकी बांधना आपको सब कुछ सिखाया हुआ है, उतरते वक्त भी आपको टाँकी बांधनी चाहिए। तो ये देखिए टाँकी बांधना ज़रूरी है, अगर आप टाँकी नहीं बांधेंगे तो आप जब इस प्रकार से खींचेंगे तो ये फटाफट से फट जाएगा। अब क्या करना है, हमें अपने धागे काट लेते हैं पहले। अब इसके बाद दोस्तों हमें यहाँ से अपने नाड़े को, जो ये हमारा जॉइंट लगा हुआ है, इसको खोलना है और नाखून से इस प्रकार थोड़ा फिनिशिंग में कर लेना है। अब इसी प्रकार से हम इसमें अपनी ये वाली पट्टी भी अटैच कर देते हैं। दोस्तों देखिए यहाँ पर हमने अपनी तीनों पट्टियाँ आपस में जोड़ ली है। अब इसके बाद आपको नाड़ा बनाने के लिए क्या करना है, आपको जो ये जॉइंट है ऊपर की तरफ रखना है, मतलब कि जहाँ पे ये जॉइंट का मार्जिन है ये ऊपर की तरफ रखना है अभी, और इसको फिर ऐसे फोल्ड कैसे करना है ये देखिए ध्यान से। जैसे कि ये हमारी पट्टी है, इसको क्वार्टर इंच इधर से ऐसे फोल्ड करना है, फिर क्वार्टर इंच इसको आपको इधर से फोल्ड करना है। ऐसे फोल्ड करने के बाद आपको क्या करना है, इसको फिर बीच से ऐसे फोल्ड कर लेना है, बीच से। ये देखिए इस प्रकार से फोल्ड करने के बाद आपका जो नाड़ा तैयार होगा वो ऐसा तैयार होगा। देखिए दोस्तों आपकी चौड़ाई, अगर आप अपनी पट्टी की चौड़ाई थोड़ी ज़्यादा ले लेंगे तो आपकी जो ये चौड़ाई है नाड़े की वो थोड़ी ज़्यादा आ जाएगी, लेकिन अगर आपको फिनिशिंग से अच्छा नाड़ा चाहिए तो आपको थोड़ी हाफ इंच से थोड़ी सी कम रखनी है अपने नाड़े की चौड़ाई। तो इसीलिए हमने डेढ़ इंच यहाँ पर पट्टी की चौड़ाई ली थी। अब आपको क्या करना है, इसको ऐसे फोल्ड करने के बाद अपनी मशीन के बूट के नीचे ऐसे रखना है, बूट उठाना है। बूट उठाने के बाद आपको इस प्रकार से इसको ऐसे रखना है और एक चीज़ का ध्यान रखना है, अब आपको यहाँ पर किनारे की सिलाई लगानी है। दोस्तों किनारे की सिलाई ये सब चीज़ हमने आपको अपनी पहले video में बता चुके हैं, वो हमने आपको इसीलिए सिखाई थी ताकि अब आपको कोई भी प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े। तो अब आपको क्या करना है, आपको अपना इस प्रकार से अपनी पट्टी को पकड़ना है, देख लीजिएगा, फिर अपने अंगूठे को इस प्रकार रखना है पट्टी के बीच में और यहाँ से इसको ऐसे करते हुए ऊपर तक, ये हाथ दिखाइए यहाँ पे, ये वाला जो ऊपर वाला हाथ है हमारा, इसको ऐसे करते हुए ऐसे पूरी पट्टी को ऐसे फोल्ड कर लेना है। फोल्ड करने के बाद आपको अपनी उंगली को ज़रा सा इसमें से ऐसे घुमाना है, फिराना है इस प्रकार उंगली को। फिराने के बाद देखिए बिल्कुल फिनिशिंग से आपका नाड़ा जो है फोल्ड हो चुका है। ये देखिए, अब क्या करना है आपको, ऐसे पकड़ना है अपने नाड़े को ऐसे। ऐसे पकड़ने के बाद आपको सिलाई लगानी है किनारी पर बस। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, आपको किनारी पर सिलाई लगानी है ताकि आपका नाड़ा जो है फिनिशिंग से आए। और एक चीज़ और आपको ध्यान रखनी है, जो ये जो हमारा ये कपड़ा है जिधर से मतलब ये हमारा फोल्ड है ये वाला, ये बिल्कुल बराबर रहना चाहिए। अगर बराबर रहेगा तभी आपका नाड़ा सुंदर बनेगा। दोस्तों ये चीज़ हम आपको इस सारी चीज़ डिटेल से इसलिए बताते हैं ताकि आप पहली बार सीख रहे हैं सब कुछ, तो आपको प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े अपनी पूरी लाइफ के अंदर। तो इसी प्रकार से हम इस पर किनारे की सिलाई लगा लेते हैं। अब मैं आपको दिखाता हूँ पीछे की तरफ हमारा नाड़ा कितनी फिनिशिंग से निकल रहा है। ये देख लीजिएगा आप, ये देखिए, और यहाँ से देखिए बिल्कुल बराबर आपका नाड़ा आएगा, बिल्कुल देख लीजिएगा ध्यान से। तो आपको इसी तरीके की चीज़ बनानी है, जब भी आप कोई भी चीज़ सीखें तो उसको बिल्कुल दिल लगा के सीखें सीखें ताकि आपको लाइफ में कभी प्रॉब्लम ही ना आए। सिलाई लगाने के, सिलाई सीखने के लिए दोस्तों काफ़ी लोग क्या करते हैं, काफ़ी सारा पैसा फूंक देते हैं, और कुछ लोग क्या करते हैं, पैसे लेकर भी सिखाते हैं। तो दोस्तों जो चीज़ पैसे लेकर सिखाई जाती है उस चीज़ में क्या होता है, बस आपको पैसे लिए जाते हैं, ठगा जाता है आपको, और फिर आप लास्ट में जब आपके सामने रिजल्ट आता है तो आप खुद ही अपने मुंह से कहते हैं कि हमने कुछ नहीं सीखा। अब नाड़े को देख लीजिएगा, हमने इस प्रकार फोल्ड किया है। फिर फोल्ड करने के बाद आपको अपनी उंगली को इस प्रकार से इसके अंदर घुमाना है और फिर अपने पूरे नाड़े को, मतलब ऐसे नाड़े को ऐसे पकड़ना है और ऐसे ही अपने पूरे नाड़े को बना लेना है। दोस्तों ये वाली प्रैक्टिस आपको जो है लगभग डेढ़ मीटर लंबा नाड़ा तैयार करना है और इनकी प्रैक्टिस आपको लगातार दो दिन तक करनी है। डेली नाड़ा बना बना के देखना है। जितना नाड़ा बना बना के देखते रहोगे आपको सूट की cutting aur stitching सीखने में उतना ही ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। ये चीज़ हम इसीलिए आपको सारी चीज़ सिखा रहे हैं ताकि जब हमने अब हम अपनी नेक्स्ट video में आपको सूट की cutting stitching, सलवार की cutting stitching हर चीज़ सिखाने वाले हैं, तो वहाँ पर आपको बनाने में और काटने में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। तो अब हम अपने ऐसे ही पूरे नाड़े को तैयार कर लेंगे जिस तरीके से हमने आपको बताया है। बस कपड़े को ऐसे फोल्ड करना है, एक बार फिर से बता दूँ, कपड़े को थोड़ा इधर से फोल्ड करना है, थोड़ा ऊपर से, और फिर इसको एक दूसरे से ऐसे मिलाकर यहाँ से पकड़ना है इस हाथ से और उंगली से ऐसे घुमाना है, फिर इस हाथ से यहाँ से पकड़ लेना है और बस अपने नाड़े पर किनारे की सिलाई ऐसे पकड़ के लगा देनी है। अब हम अपना ऐसे ही पूरा नाड़ा तैयार कर लेंगे।
तो दोस्तों देखिए यहाँ पर हमने अपना नाड़ा जो है बिल्कुल कम्प्लीटली तैयार कर लिया है। अगर आप हमारे सारे स्टेप इसी तरीके से फॉलो करेंगे तो आप 100% मैं गारंटी लेता हूं कि आप ऐसा ही नाड़ा तैयार करेंगे। और दोस्तों मैं हर चीज़ आपको इसी तरीके से सिखाने वाला हूं अपने एपिसोड छोटी मगर मोटी बात में, क्योंकि अब तक जो मैंने आपको सिखाया है वो सब कुछ इसलिए सिखाया है ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े। अब जो होगा आपको सिलाई सीखने में काफ़ी मज़ा आएगा, इंटरेस्ट आएगा आपका।
तो देखिए यहाँ पर हमने अपना नाड़ा तैयार कर लिया है। अब मिलते हैं अपनी नेक्स्ट video में, और अब हम अपनी नेक्स्ट video में भी एक cutting और stitching सीखने वाले हैं, तो हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए छोटी मगर मोटी बात।